sohan school mein cricket khelta hai। इस सेंटेंस की इंग्लिश जानेंगे आज के इस वीडियो में। तो चलिए इस सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करते हैं। दोस्तों, इस सेंटेंस के अंत में है खेलता है। तो जब भी हिंदी सेंटेंस के अंत में क्रिया के साथ ता है, ती है, ते है आता है तो ऐसे सेंटेंस presentindefinitense के नियम से इंग्लिश में ट्रांसलेट होता है। ये सेंटेंस है अफर्मेटिव। तो प्रेजेंट इंडेफिनिट के अफर्मेटिव सेंटेंस को इंग्लिश में ट्रांसलेट करने का स्ट्रक्चर पहले सब्जेक्ट लिखते हैं। इस सेंटेंस का सब्जेक्ट सोहन है, एक नाम है। तो पहले हम लिखेंगे सब्जेक्ट में सोहन, उसके बाद हम लिखेंगे वर्ब। वर्ब है इस सेंटेंस का खेलता है, तो खेलना को इंग्लिश में प्ले कहते हैं। यदि सब्जेक्ट में किसी का नाम हो, मतलब थर्ड पर्सन का सिंगुलर हो, तो उसकी क्रिया के साथ यस या यस जोड़ते हैं। तो प्ले के साथ यस लगाएंगे प्लेज, उसके बाद हम लिखेंगे ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट इस सेंटेंस का क्रिकेट, तो प्ले इसके बाद लिखेंगे क्रिकेट, उसके बाद हम लिखेंगे जो भी एक्स्ट्रा वर्ड होते हैं, इसमें है स्कूल में, यानी कि in the school. sohan school mein cricket khelta hai। इस सेंटेंस की English sohan plays cricket in the school. sohan plays cricket in the school. तो दोस्तों मिलते हैं इसी तरह की और भी हिंदी टू इंग्लिश translation के नेक्स्ट वीडियो में। ऐसे और भी सेंटेंसेस का इंग्लिश translation वीडियो आपको इस चैनल के playlist में मिल जाएगा। तो चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें।